नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम जानेंगे jivan rekha के बारे में। देखिए, jivan rekha एक ऐसी रेखा है जो आपके जीवन से जुड़े बहुत सारे सवालों के जवाब देती है। पर एक सवाल जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि हमारे हाथ में jivan rekha तो है पर वो छोटी है, क्योंकि नॉर्मली हाथों में अगर आप jivan rekha देखेंगे तो वो लंबी होती है और घूमती हुई नीचे की ओर चली जाती है। पर अगर आपके हाथ में भी इस प्रकार से एक choti jivan rekha है तो इसके पीछे का रहस्य क्या है? क्या छोटी रेखा होने से आपकी उम्र कम होती है या फिर कोई और प्रभाव पड़ता है? अगर आप भी जानना चाहते हैं इन्हीं सभी सवालों का जवाब तो इस video के आखिर तक बने रहिएगा, मिलेगी संपूर्ण जानकारी। शुरुआत करेंगे आपके एक लाइक के साथ, आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, आइए शुरू करते हैं। शुरुआत करने से पहले जैसे कि आपको हर video में बताते हैं कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट हैंड में, अगर लड़की है तो अपने लेफ्ट हैंड में ये जानकारी को देखिएगा। और इसी के साथ अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करना तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram और Twitter अकाउंट का, जाकर आप दोनों अकाउंट से फॉलो कीजिए, जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो jivan rekha है ये छोटी है, मतलब ऊपर से शुरू हुई पर यहाँ पर आकर रुक गई। अब ये आधी अधूरी रेखा का मतलब क्या है? देखिए, जब भी आप रेखा को एनालाइज करते हैं और स्पेशली jivan rekha को, तो ऊपर से नीचे की ओर एनालाइज किया जाता है। जैसे कि 10 साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल और 50 साल का हाफ होता है और उसके बाद जो है life line आपकी बढ़ते क्रम में चली जाती है। पर जैसे कि आप इस हाथ में देख सकते हैं, ये आधी अधूरी है और 40 साल की उम्र के लगभग जाकर रुक चुकी है। और 30 से 40 साल की उम्र के बीच में जो है ये रेखा रुकी हुई है। तो आपको बता दें कि अगर आपको किसी ने कहा है या फिर आपने कहीं से सुना है कि choti jivan rekha का मतलब ये है कि कम उम्र होती है या फिर आपकी उम्र छोटी होगी, तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं होता है। छोटी रेखा का मतलब ये नहीं है कि आपका जीवन छोटा होगा। छोटी रेखा का मतलब ये है कि आपकी जीवन में कम उम्र में बड़ी सफलता का योग बनेगा। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट नहीं बल्कि एक पॉजिटिव पॉइंट होता है। जी हाँ दोस्तों, आप वो कम उम्र वाली बात को खारिज कीजिए, उसको गलत मानिए और उसको साइड में कीजिए। मेन टॉपिक पे आते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए कि जो ये jivan rekha है वो 30 से 40 साल की उम्र के बीच में जाके रुक चुकी है। मतलब कि जो भी आप कार्य कर रहे हैं, अब चाहे बिजनेस है या फिर नौकरी है, आपके इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है। जो भी आप कार्य कर रहे हैं तो इस उम्र के आते आते आपके जीवन में बड़ी सफलता का योग बनेगा। अगर आप जॉब करते हैं तो उसमें बड़ी प्रमोशन मिल जाएगी, या फिर अगर आप बिजनेस करते हैं तो वो ज़्यादा बढ़ जाएगा, या फिर ये कहिए कि धन की प्राप्ति होगी।
और हो सकता है कि आपके हाथ में जो ये jivan rekha है वो 20 से 30 साल की उम्र के बीच में जाकर रुक चुकी है। कहने का भाव ये है कि jivan rekha जितनी छोटी होगी तो उतनी ही कम उम्र में आपके जीवन में बड़ी सफलता का योग बनेगा और वो कितनी उम्र में बनेगा इस तरीके से आप जान सकते हैं, जो कि आपको अब बताया है। ये एक आसान तरीका है, इससे आप आसानी से जान पाएंगे। इसके बाद हो सकता है कि आपके हाथ में जो jivan rekha है वो बीच में से टूट रही है, मतलब कि वो लंबी रेखा तो है पर बीच में से इस प्रकार से एक गैप नजर आ जाता है। तो इसका क्या मतलब होता है? हो सकता है कि आपके हाथ में भी इस प्रकार से jivan rekha बन रही हो। तो जिस पॉइंट पे ये टूट रही है तो दोस्तों यहां पर आपके जीवन में किसी प्रकार का health इशू हो सकता है या फिर किसी प्रकार का रोग हो सकता है। तो यहां पर आपको संभल के कदम आगे बढ़ाने की जरूरत पड़ेगी। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। और जिसके हाथ में life line कंप्लीट होती है, मतलब कि ऊपर से नीचे की ओर, इस पॉइंट से नीचे वाले पॉइंट तक, दोस्तों ऐसे लोगों का जीवन लंबा होता है, स्वस्थ होता है। यहाँ से हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि 70 प्लस यहाँ पर एज हमें देखने को मिलती है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो life line है और माइंड लाइन है, इस हाथ में हमें गैप नज़र आ जाता है। नॉर्मली हाथों में अगर आप देखेंगे तो माइंड लाइन और जो life line है वो एक साथ मिलके चलते हैं, और जैसे कि आप इस हाथ में देख पा रहे हैं यहाँ पर हमें एक गैप नज़र आ जाता है। तो इसका क्या मतलब होता है? तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपके हाथ में भी इस प्रकार से गैप है माइंड लाइन और life line के बीच में, तो ऐसे लोग इंडिपेंडेंट होते हैं, मतलब कि खुद का कार्य खुद ही करना पसंद करते हैं। और अगर इनके कार्य में या इनके विचार में कोई टांग अड़ाता है या फिर अपनी राय देने की कोशिश करता है तो इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। ये अपना कार्य खुद ही करना पसंद करते हैं। अब चाहे इनको नाकामयाबी मिले या फिर इनको असफलता मिले, हो सकता है पहली बार में नहीं, दूसरी बार में नहीं, पर तीसरी बार में ये अपने लक्ष्य को प्राप्त कर ही लेते हैं। पर यहाँ पर एक नेगेटिव पॉइंट भी निकल के आता है कि अगर इस प्रकार से गैप होता है तो ऐसे लोगों का जो स्वभाव है वो गुस्से वाला होता है, मतलब ये जल्दी क्रोधित हो जाते हैं, या फिर ये कहिए कि शॉर्ट टेम्पर वाले नेचर होने की वजह से इनको नाकामयाबी का भी सामना करना पड़ता है, क्योंकि इनकी जो ये शॉर्ट टेम्पर वाला नेचर है इनके अड़चन बन जाता है करियर में। तो आप लोगों को यही रिकमेंड करेंगे कि अगर आपके हाथ में भी ये गैप है तो अपने स्वभाव पे थोड़ा ध्यान दीजिए, अपने गुस्से को शांत रखिए, और अगर आपके अंदर एक जिद्दीपन है तो उस जिद्दी स्वभाव को अपने लक्ष्य में लगाइए कि आपको लक्ष्य पूरा करना है। और अगर आपने जिद पकड़ ली तो आपको अपना गोल पूरा करने से कोई नहीं रोक सकता और आपको कामयाबी जरूर मिलेगी।
इसके बाद अगर हम एक्स्ट्रा पॉसिबिलिटीज़ की बात करें जो हमें इस हाथ में नज़र आती हैं, तो अगर आप इनके शुक्र पर्वत पर ध्यान देते हैं और अगर आप सीधा हाथ करेंगे तो इस प्रकार से आपको वर्टिकल लाइंस बनती हुई नज़र आएंगी, या फिर ये कहिए कि खड़ी रेखाएं जो हैं हमें ज़्यादा नज़र आ रही हैं शुक्र पर्वत पे, जो कि एक अच्छा संकेत है जो फाइनेंशियल कंडीशन को बहुत अच्छा दिखाती हैं। मतलब कि पैसे की कभी कमी नहीं होगी, मतलब कि आगे चलकर अगर आप कोई कार्य कर रही हैं और पैसा कमा रही हैं तो बचत रहेगी, आपको कहीं इन्वेस्ट करना है, कहीं पे लगाना है तो वो भी आप कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो है पैसे के रिलेटेड हमें किसी प्रकार की प्रॉब्लम नज़र नहीं आती है। इसके बाद अगर आप इनकी मणिबंध रेखाओं पे ध्यान देते हैं, जिसे रिस्ट लाइंस भी कहा जाता है, तो ये जो रेखाएं हैं दोस्तों अगर एक से ज़्यादा होती हैं, जैसे कि आप इस हाथ में देख पा रहे हैं दो कंप्लीट मणिबंध रेखाएं हैं, मतलब कि बीच में से टूटी हुई नहीं है, दोषमुक्त दो मणिबंध रेखाएं हैं, तो ये मनोबल को बढ़ाती हैं। मतलब कि आगे चलकर अगर आपको अपने करियर में सफलता पानी है तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है सहनशीलता, या फिर ये कहिए कि सहन शक्ति, जो कि आपको आगे ले जाती है। और ये जो मणिबंध रेखाएं हैं वही आपकी सहनशीलता को बढ़ाती हैं, आपके मनोबल को बढ़ाती हैं और आपके करियर में बड़ी सफलता का योगदान देती हैं। और इसी के साथ अगर आप अपनी बर्थ डेट से जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में लव मैरिज का योग बनेगा या फिर अरेंज मैरिज का योग, तो उसको जानने के लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक कीजिए। इस टॉपिक के ऊपर सेपरेट video ऑलरेडी हमारे चैनल पे है, ज़्यादा जानकारी के लिए उस video को जरूर देखिएगा। तो दोस्तों ये थी कुछ खास जानकारियां जहां पर आपको बताया choti jivan rekha के पीछे का रहस्य क्या है और इससे जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें भी बताई हैं और आपको एक्स्ट्रा पॉसिबिलिटीज़ भी बताई हैं। I hope कि आपके सभी डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे, बट अगर अभी भी मन में कोई डाउट या सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आगे आप किस टॉपिक के ऊपर video देखना चाहते हैं तो वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। पर एक ज़रूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि palmistry 100% एक्यूरेट नहीं होती है, मानने वाले मानते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही आगे कदम बढ़ाते हैं। बट अगर आपको उनसे में विश्वास नहीं है तो आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ये video पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें नेक्स्ट video के अपडेट के लिए। मैं आपसे मिलूंगा एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तुम इजाजत दीजिएगा। नमस्कार।